येलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं यूटिव चैनल आज के इस वीडियो में टैली के एक और एड्वानस टेडियल फाइल के बारे में डिस्कास करेंगे ये टैली की काफी amazing और latest टेडियल फाइल है टैली की इस टेडियल फाइल के मदर्से आप get above tally में रहते वे अपनी auto cash payment के entry को कर सकते हैं यानि आप एक बार अपनी cash payment के entry को set करेंगे और पूरे मन्त आपकी वो entry automatic हर दिन होती रहेगी तो आईए देखते हैं ये tally के कौन सी advanced tutorial file है और आप इसको किस तरह से use करेंगे वीडियो को start करने से पहले आपसे एक request है कि अगर आपने भी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो आप इसे कर लीजे आप यहाँ पर red color के subscribe बटन पर click करके इसे subscribe कर लीजे और साथ यहाँ पर bunny bell icon को भी press कर लीजे जिससे आपको हमारे चैनल पर आई टैली, e-way bill और GST से related latest video की update notification के थ्रू मिलती रहेगी तो आई आज की topic को शुरू करते हैं तो यहाँ पर हम टैली software में आ चुके हैं और आज मैं आपको टैली के एक advanced TDAL file को load करके दिखाएंगे टैली के इस TDAL file की मदद से आप अपनी auto cash payment के entry को एक बड़ सेट करेंगे तो अपने आप वो पूरे मन्थ होती रहेगी यानि आपको एक बार अपनी cash के entry को करना है और आप अग जैसी उसको set करेंगे कि 30 दिन तक हमारी एंट्री होती रहेगी तो उसके लिए हमें एक बार उस entry को set करना होगा तो आईए सबसे पहले में इस TDAL file को load कर लाते हैं जिससे आपको topic clear हो जाएगा तो यह हमारी वो TDAL file है जिसका नाम है daily auto payment TDAL file इस TDAL file को daily में load करने के लिए simple आप इस पर right click कीजिए properties माईए और securities वाले टैप में आके यहां से इसके full name को copy कर दीजिए इससे copy करने के बाद अब दुबारा से daily software माझाईए और get of daily में रहते हैं आपने keyboard से F12 की press कर दीजिए जिससे आप configuration वाली window पर जाएंगे और यहां से simple product and feature माझाईए product and feature माने के बाद यहां पर right side में आपको options हो रहा है manage local TDL यहां तो आप simple इस पर click कर दीजिए यहां तो इसकी shortcut की F4 इसकी shortcut करते आप TDL configuration वाली window पर जाएंगे और यहां पर सबसे पहला option लोड TDL final startup इस पर yes कर दीजिए और नीचे वाल option माझा को इस TDL file को पेश कर दीजिए इसकी shortcut किया Ctrl Alt B then आप simple इस TDL configuration वाली window को accept करा दीजिए इस accept कराते हैं यहां पर हमारी TDL file successfully load हो चुकी है तो यह देखते है कि TDL file वर्क कर रही है यह नहीं इस TDL file को load करते हैं आप उपर get above tally में नीचे की तरफ देखेंगे में एक नया option शो रहा है जिसमें लिखावा है auto payment vouchers यह option अभी आपकी tally में शो नहीं हो रहा होगा लेकिन जैसे आप इस TDL file को load करेंगे यह option आपकी tally में भी शो होने लग जाएगा तो आइए देखते है option किस तरह से वर्क करेगा इस option को वर्क कराने के लिए हम यहाप आपको cash के entry करके दिखाएंगे तो जो हमारी daily base cash के entry होती है वह हमारी wages के entry होती है कि हम अपने labors को daily base पे 200 rupees की wages देते हैं यह हम cash के थुरू करते हैं तो हम यहाप एक wages का लेजर बना ला है तरह इसको accept करा दीजिए तो अब हम यहाँ पे cash के entry करके देखते हैं तो simple यहाँ पे हम auto payment voucher समा जाते हैं यहाँ पर हमारे सामने एक नई विंडर शूरी जिसमें लिखाव है starting date आप कब से कब तक के entry करना चाते हैं तो हम यहाँ पे एक फरवरी से 28 फरवरी तक के entry करना चाते हैं जैसे जैसे हमारे डेज बीचते रहेंगे हमारी एंट्री होती रहेगी एक मार्च अब यहाँ पर टोटल हमारे 28 हो गया यानि हमारी नंबर विस्टोल्मेंट 28 हैं यहाँ पर लेजर हम से पूझा रहा आप cash के थूरू payment करना चाते बैंक के थूरू लिष्ट यानि आप हर दिन कितने की payment कर रहे हैं तो एक्जामपल के लिए हम यहाँ पर हर दिन 12 रुपे की payment कर रहे हैं इसको जैसे आप एकसेप्ट कराएंगे आप यहाँ पर देखेंगे आपकी entry हर डे के साब से होती रहेगी यहाँ पर दो फरवरी तक की entry आगई जैसे इसे days होत रहेगी तिरहेगी थैंक्स वर वचिन दिस वीडियो